नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का welcome, अभिनंदन है टीचर्स फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे पर्यावरण ईवीएस के एनसीईआरटी के मॉक टेस्ट नंबर 22 की बात करेंगे और आज टॉप 20 जो क्लास रहने वाली है बहुत ही बेहतरीन। आपका जो राष्ट्रीय उद्यान, अभयारण्य, सारे जो जो तीन चार चैप्टर होते हैं, यहाँ से पता है आपको तीन से चार प्रश्न पूछे ही जाते हैं। और हमने ये तीन जो मॉक टेस्ट नंबर तीन से चार मॉक टेस्ट में ये सारा सिलेबस कंसेप्ट आपका क्लियर कर दिया और आज क्लियर हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट मॉक टेस्ट आएगा वह है नेक्स्ट चैप्टर का लेकर आएंगे। और ये दोस्तों ये कल का मॉक क्वेश्चन आइए देख लेते हैं। सभी प्यारे मित्र यहाँ पर कमेंट किए थे, दिल से धन्यवाद है सभी का, शुक्रिया, अभिनंदन, स्वागत, thanks करते हैं दोस्तों जिन्होंने कमेंट किया था कि दचिगाम राष्ट्रीय उद्यान में मुख्य रूप से पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर हम सी की बात करते हैं, तेंदुआ का, जिन्होंने सी ऑप्शन किया था, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ही अच्छा लगा मुझे आप लोगों का फीडबैक, आप लोगों का कमेंट। आइए देखते हैं टॉप ट्वेंटी में पहला प्रश्न, भारत में निम्नलिखित पार्कों को उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर और क्रमबद्ध करना है। देखिए यहाँ पे पार्क दिए गए हैं, चार महत्वपूर्ण पार्क दिए गए हैं और आपको जो है उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर क्रमबद्ध करना बहुत ही टफ है। इसे आपको पता होना चाहिए कौन से राज्य पे कौन है, वो भी आपके क्या है, आपके नक्शे पर पता होना चाहिए, ध्यान देना है कि अब पार्कों को उत्तर से दक्षिण की ओर मतलब क्या करना है, सभी लोग जानते हैं नॉर्थ से साउथ की बात कर रहे हैं, नक्शे में ऊपर से नीचे की ओर बताना है। Indravati national park, Nagarhole national park, Corbett national park और माधव नेशनल पार्क, चार पार्क दिए गए हैं नेशनल पार्क, इनको दक्ष-, उत्तर से दक्षिण की दिशा में क्रम करना है। कौन सा ऑप्शन सही होगा? अब आप लोग कमेंट करके बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए मैं आपको बता देता हूं। देखिए सबसे उत्तर में जो आपका नेशनल पार्क होगा वह कार्बेट नेशनल पार्क होगा। इसके बाद आपका आएगा माधव नेशनल पार्क की बात करेंगे, इसके बाद आएगा आपका इंद्रवती नेशनल पार्क आएगा, फिर आएगा नागरहोल नेशनल पार्क। ये आएगा उत्तर से दक्षिण की दिशा में, अर्थात हमारा इनमें से सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है प्यारे मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है छत्तीसगढ़ में अवस्थित है? छत्तीसगढ़ में कौन सा आपका राष्ट्रीय उद्यान है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, दांडली अभयारण्य, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क या इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान की बात कर रहे हैं। हम छत्तीसगढ़ राज्य की बात कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में स्थित जो राष्ट्रीय उद्यान है वह दोस्तों इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान या इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान बात करेंगे हम, ऑप्शन नंबर डी की बात करेंगे। आइए देख लेते हैं इसका डिटेल के साथ। इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे, छत्तीसगढ़ राज्य के बीजापुर जिले में स्थित है, एक राष्ट्रीय उद्यान है। किस जिले पर पूछा जाए, छत्तीसगढ़ के किस जिले पर है, अगर गहराई से पूछा जाएगा तो इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले पर है। यह इंद्रावती नदी के किनारे बसा हुआ, किस नदी के बसा हुआ है? इंद्रावती नदी के किनारे बसा हुआ, जिससे इसको अपना नाम मिला। यह दुर्लभ जंगली जैसे भैंसें की है, दुर्लभ जंगली जो भैंसे होते हैं, अंतिम आबादी वाली जगहों में से एक है और इस नेशनल पार्क में राष्ट्रीय उद्यान में जंगली भैंसे ज़्यादातर पाए जाते हैं और इसका कुल क्षेत्रफल आपके स्क्रीन पर देख पा रहे हैं सत्ताईस नाइन्टी नाइन वर्ग किलोमीटर है। तीसरा प्रश्न लाजवाब प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक टॉप स्लिप है? टॉप स्लिप, क्या आपने नाम सुना है? क्या आप इस नाम को पहली बार सुन सुन रहे हैं या आपने अभी तक सुन रखा है, सुने हैं? नीचे कमेंट करेंगे। टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, पेरियार वन्यजीव अभयारण्य, मंजीरा वन्यजीव अभयारण्य या इंदिरा गांधी वन्यजीव अभयारण्य व राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे। हम टॉप स्लिप की बात कर रहे हैं। टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है, क्या नाम जाना जाता है? इंदिरा गांधी या वन्यजीव अभयारण्य राष्ट्रीय उद्यान टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है। नोट कर लेंगे, बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, सीधा सिलेक्शन से कनेक्टेड है, संभावित प्रश्न है। I think सभी प्यारे मित्र शिक्षक बंद वीडियो को लाइक अवश्य कर लिया होगा। सभी प्यारे मित्रों का दिल से धन्यवाद है, thanks है, आपका सपोर्ट उम्दा है, लाजवाब है। दोस्तों चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान हाथी, बिल्कुल सही बात है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल दिया गया है, ये आपका गलत मेरे को लग रहा है। मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी के लिए प्रसिद्ध है और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान टाइगर के लिए। तो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए है? तो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल नहीं, देखिए पेरियार राष्ट्रीय उद्यान दक्षिण भारत के केरल राज्य में स्थित है, सभी लोग जानते हैं। अगर आपने इससे पहले वाले मॉक टेस्ट वाला पार्ट देखा होगा तो डेफिनेटली आपको पता होगा। यह राष्ट्रीय उद्यान एक बाघ संरक्षित क्षेत्र कहलाता है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान बाघ संरक्षित क्षेत्र कहलाता है। और सभी प्यारे मित्र जानते हैं कि यह दोस्तों सन 1040 से पेरियार नदी के परिक्षेत्र में स्थित है। पेरियार उद्यान को वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से हाथी संरक्षण परियोजना के अंतर्गत भी लाया गया है। अगर प्रश्न आ जाए हाथी संरक्षण परि-, परियोजना जो है ये पेरियार राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे, केरल राज्य की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से एक राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या अधिकतम है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय। देखिए यहाँ पर दो नाम आपको याद रखना है। दो नाम देखिए मैं आपको बता देता हूँ। पहला है अंडमान निकोबार द्वीप समूह और दूसरा आता है मध्य प्रदेश। इन दोनों में दोस्तों राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या अधिकतम है। अगर मध्य प्रदेश ऑप्शन हो मध्य प्रदेश करना है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह ऑप्शन हो इसको करना है। अगर दोनों ऑप्शन है तो दोनों करना है। तो I think according to question इस ऑप्शन पर ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। सीधी में है, मंडला में है, शिवपुरी में, खंडवा में है। अगर इसके पहले आपने हमारा पार्ट वाइज देखा है मॉक टेस्ट तो आपको पता होगा। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान पूछा जा रहा है तो हम बात कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी की, मंडला जिला की बात कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के मंडला जिले में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों। देखिए सभी जानते हैं मंडला जिले पर है, लेकिन ये पौधे के जीवाश्म, जीवाश्म का राष्ट्रीय उद्यान है। बहुत होते हुए ये कैसा होगा, तो ये पौधे के जीवाश्म का राष्ट्रीय उद्यान है जो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बीच फैला हुआ। प्रश्न बन सकता है कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बीच क्या फैला हुआ है, कौन सा है? तो वह जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि मंडला जिला की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, जिम कार्बेट नेशनल पार्क दोस्तों कहाँ पर है? उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश, हिमाचल, मध्य प्रदेश। तो आपका कमेंट क्या कहता है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ है? कई बार बता चुके हैं, कई बार बता चुके हैं कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क और कहीं नहीं, आपके उत्तराखंड शहर में है। देखिए जिम उत्तराखंड में जान लेते, बहुत बार पूछा जाता है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान यह आपके उत्तराखंड में है, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान यह आपके उत्तराखंड में है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान यह आपके उत्तराखंड में है और इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में। ध्यान दीजिए, कंफ्यूज नहीं होना है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में और इंद्रावती कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। और फूलों की घाटी valley of flowers national park Uttarakhand पर है। राजाजी राष्ट्रीय पार्क नेशनल पार्क कहाँ पर है? उत्तराखंड पर है। यह बहुत बार पूछा गया है। दोस्तों बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात या बंगाल की बात कर रहे हैं। हम पूछ रहे हैं आपसे बुक्सा बाघ परियोजना के बारे में पूछ रहे हैं और ये किस राज्य में हम बात कर रहे हैं? पश्चिम बंगाल की बात कर रहे हैं। बुक्सा बाघ परियोजना। देखिए बक्सा, अभी आपको पता है पश्चिम बंगाल में चुनाव हुआ है और चुनाव के लिए किस में जाते हैं? बक्से में रहता है वो। पोलिंग जो बूथ होता है, पोलिंग जिसमें डालते हैं वो बक्सा में रहता है। कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल की बात कर रहे हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करते रहें। अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं टीचर्स फैमिली शिक्षकों के परिवार पर तो सब्सक्राइब करना मत चूकिएगा, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि, हर कंसेप्ट हर एक क्लास लाजवाब है, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। निम्न में से कौन सा सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है? ठीक है, भीतरकनिका, मन्नार की खाड़ी, गाहिर माथा या सुंदरवन की बात कर रहे हैं। तो सागरीय राष्ट्रीय उद्यान पूछा जा रहा है। तो सागरीय राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों कहाँ पर है? तो यह मन्नार की खाड़ी की बात करेंगे। Option number is the right answer. Mannar की खाड़ी भारत के तमिलनाडु राज्य में रामा रामनाथपुरम जिले में मन्नार की खाड़ी में 21 जो कि 21 द्वीपों पर, पहले 21 थे लेकिन अब 19 हो गए, 19 द्वीपों पर आधारित एक राष्ट्रीय उद्यान है जिसका कुल क्षेत्रफल आपके स्क्रीन पर है। ठीक है, 6.23 वर्ग किलोमीटर की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ के लिए, कस्तूरी मृग के लिए, हाथी के लिए, गंडा के लिए। नीचे कमेंट बॉक्स है, फटाफट कमेंट कीजिएगा। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों किसके लिए प्रसिद्ध है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान सभी लोग जानते हैं, हम बात कर रहे हैं दोस्तों गैंडे की बात कर रहे हैं। एक सींग गैंडा के लिए प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। एक सींग वाला भारतीय गैंडा निवास करता है और यह मात्र दोस्तों असम राज्य पर राष्ट्रीय उद्यान है। उद्यान उबड़ खाबड़ मैदानों में आदिवासियों और भयंकर दलदलों से पूर्ण कुल 430 वर्ग किलोमीटर पर फैला हुआ है।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? निगेटिव, नकारात्मक प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, कौन सा सही नहीं है? बुक्सा बिहार, दम्फा मिजोरम, नमेरी असम, नामदफा अरुणाचल प्रदेश। देखिए नामदफा जो आपका राष्ट्रीय उद्यान है यह अरुणाचल प्रदेश में बिल्कुल सही दिया गया है। नामेरी नेशनल पार्क यह असम पर है, दम्फा मिजोरम में है। लेकिन बुक्सा जो है, देखिए बक्सा जो नाम है आप जानते हैं बिहार का है, बक्सा नाम बिहार है, लेकिन यहाँ पे बुक्सा दिया गया है, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करता है। तो बुक्सा जो है यह कहाँ पर है? नेशनल पार्क, ये हमारे दोस्तों बात कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में कौन सा मिजोरम में अवस्थित है? टाइगर रिजर्व मिजोरम राज्य में कौन सा है? ठीक है, मेलघाट, बुक्सा, डम्फा या भद, सभी कमेंट करेंगे। तो मिजोरम राज्य में स्थित आपका टाइगर रिजर्व जो हो जाएगा वह दोस्तों हम बात कर रहे हैं बुक्सा की, सॉरी डम्फा की बात कर रहे हैं। C option is the right answer. Top twenty का यह सेशन है, सभी प्यारे मित्र नीचे कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, गृहिणी हर एक भाई बहन सभी का जो सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी का सपना साकार होने वाला है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर श्योर एंड प्योर हंड्रेड प्रतिशत बिल्कुल राइट टू राइट होने वाला है। पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य पर है? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना की बात कर रहे हैं। तो पेरियार वन्य पशुहार बिहार किस राज्य पर स्थित है? कि देखिए ये जो बिहार दे दिया गया ना, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करता है। तो देखिए पेरियार जब दे दिया गया तो हमें यहाँ पर भी पता चल गया, जब भी पेरियार नाम आता है तो हमारा केरल जो राज्य है सर्वोपरि नाम आता है। तो पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य पर है? हम केरल राज्य की बात कर रहे हैं। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए महत्वपूर्ण है या किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ और हाथी, जंगली भैंसे, पक्षी, तेंदुआ और चीतल। आपका कमेंट क्या कहता है, आपका फीडबैक क्या कहता है, आपका ओपिनियन क्या कहता है? मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए है? तो बाघ और हाथी के लिए महत्वपूर्ण बात कर रहे हैं। बाघों का प्रमुख रिजर्व जो है सरिस्का किस राज्य पर स्थित है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। सभी कमेंट करेंगे। देखिए हम बात कर रहे हैं सरिस्का रिजर्व की बात कर रहे हैं, तो मैं काफ़ी बार बता चुका हूं पिछले जो मॉक टेस्ट है लगभग दोस्तों हमने यहाँ पे लगभग बता देता हूँ साठ से अस्सी क्वेश्चन हम कर चुके हैं आपके टोटल। तो पिछले मॉक क्वेश्चन जरूर देखिए, जाइए प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा environment मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्लेलिस्ट मिलेगा। बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का किस राज्य पर है? तो एक ही नाम होना चाहिए, राज करने वाला राजघरानों का जो राज है वह राजस्थान की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया था? बेहतरीन लाजवाब नंबर वन का question, VVIP question, top class का क्वेश्चन कि प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ कब हुआ? उन्नीस सौ तिहत्तर, चौहत्तर, तिरासी, चौरासी, चार पाँच या तेरह चौदह पर। सभी कमेंट करेंगे।
देखिए किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ किया गया, तो आपका जवाब होना चाहिए 1973 एंड 74, यानी कि according to questions right option number first की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित किया है? अंडमान द्वीप समूह को, मन्नार की खाड़ी को, लक्षद्वीप को या कच्छ की खाड़ी को? तो मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित किया है? तो आपका जवाब होना चाहिए मन्नार की खाड़ी या कच्छ की खाड़ी। हम बात कर रहे हैं मन्नार की नहीं, कच्छ की खाड़ी की बात कर रहे हैं। मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने दोस्तों कच्छ की खाड़ी को समुद्री पार्क घोषित किया है। भारत में जंगली गड्ढे या गड्ढे उनको बोलते हैं या घोड़खुर निम्नलिखित में से कहाँ पाए जाते हैं? सुंदरवन में, कच्छ के रण में, थार मरु मरु भूमि में या मरुस्थल में या मरुस्थल भूमि में या असम के जंगलों पर। देखिए जंगली गड्ढे या घोड़खुर जो है कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये दोस्तों कच्छ के रण की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन का यह सेशन है और जो नेक्स्ट चैप्टर आएगा वो न्यू चैप्टर रहेगा, न्यू चैप्टर का मॉक टेस्ट रहने वाला है। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में स्थित है? राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रावती, बांधवगढ़ या वाल फ्रॉक्स राष्ट्रीय उद्यान? वाल फ्रॉक्स क्या आपने पहली बार सुना है? नीचे कमेंट करेंगे। छत्तीसगढ़ के ब, आपके बस्तर क्षेत्र में जो स्थित है वह इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान की बात कर रहे हैं। टॉप ट्वेंटी में से ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है कि पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश या बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश की। तो पचमढ़ी जीव संरक्षण दोस्तों क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो पचमढ़ी जीव संरक्षण सभी लोग जानते हैं, एक ही नाम आता है, भारत का दिल जो कहा जाता है, मध्य प्रदेश की बात करेंगे। पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व एक गैर उपयोग संरक्षण क्षेत्र है। ये भी ध्यान दीजिएगा, प्रश्न आ सकता है कि इनमें से गैर उपयोग, इनमें से ऐसा बायोस्फीयर रिजर्व एक गैर उपयोग संरक्षण क्षेत्र के अंतर्गत आता है, वह है पचमढ़ी। ध्यान दीजिएगा, मध्य भारत के सतपुड़ा रेंज में स्थित है। इस संरक्षण के क्षेत्र में उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत सरकार द्वारा बनाया गया था। प्रश्न आ सकता है कि पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व को जो है संरक्षण का क्षेत्र भारत सरकार द्वारा कब बनाया गया? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया और यूनेस्को ने इसे दो हज़ार नौ में बायोस्फीयर रिजर्व नामित किया। तो पचमढ़ी को यूनेस्को द्वारा बायोस्फीयर का नाम कब यहाँ पे नामित किया गया? दो हज़ार नौ में नामित किया गया, किया गया था। तो ध्यान देंगे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। आइए आज का मॉक क्वेश्चन जान लेते हैं कि निम्नलिखित में से या निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तथा तक परिवर्तित होती है।
Kanchenjunga national park, Nanda Devi national park, आपका नेवरा वैली नेशनल पार्क या नामदफा नेशनल पार्क। आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है और पूछा जा रहा है जायसवाल सर के साथ let's crack for all TT exam. शिक्षक बनना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, परिवार को ज्वाइन कर लीजिएगा, अपने परिवार को, our family teachers family को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो जल्दी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास पर। ये सेशन, ये मॉक क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करना है, ये क्लास कैसी लगी आपको कमेंट के माध्यम से बताना है और इससे क्लासेज बेस्ट तैयारी के लिए ज्वाइन करते रहें, शेयर करते रहिए। पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। धन्यवाद सभी का।